नमस्कार दोस्तों और बहुत बहुत स्वागत है आपका study shala 2.0 में। दोस्तों हमने environment का पहला चैप्टर पढ़ लिया है, environment इकोलॉजी बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में पढ़ लिया है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए थोड़ी सी आपकी प्रैक्टिस हो जाए, इसलिए आज हम पहला टेस्ट करेंगे environment का। ये बेसिक टेस्ट है एकदम, और इसमें आप चेक करिए अपने स्कोर्स को और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने स्कोर बने हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए क्वेश्चन हम शुरू करते हैं सबसे पहले और देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो है कि पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी में जो भौतिक घटक है वो क्या है। दोस्तों फिजिकल फैक्टर्स के बारे में पूछा है। मैंने आपको बताया था कि पर्यावरण में बेसिकली तीन फैक्टर होते हैं आपके। एक तो होता है फिजिकल यानी कि भौतिक, और दूसरा होता है आपका रासायनिक, और तीसरा होता है आपका जैविक। जैविक मतलब कि जिसमें जीवन है, यानी कि पेड़ पौधे और जीव जंतु और इंसान, हम सब जैविक में आ जाते हैं। रासायनिक यानी कि आपका कैल्शियम, मैग्नीशियम या कुछ भी इस तरह का न्यूट्रिशंस, खनिज लवण, ये सब जो आते हैं ये रासायनिक में आते हैं। भौतिक में आपका क्या आता है, जल, थल, वायु, अग्नि, ये सारा जो है वो भौतिक में आ जाता है। ठीक है, ऊर्जा, ये सब भौतिक में आ जाता है। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस में है। जीव जंतु देखिए मैंने आपको बताया कि वो किस में आएगा, जैविक में आ जाएगा। वनस्पतियाँ आपका किस में आएगा, ये आपका आ जाएगा जैविक में। प्रवाहित जल ये आपका भौतिक में आएगा। और पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी ये तो सब्जेक्ट है तो कोई मैटर नहीं करता, तो ये गलत हो जाता है। ये आपका प्रवाहित जल जो है वो भौतिक घटक में आएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि जीवों तथा पर्यावरण, क्या बोल रहा है, जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है। ठीक है दोस्तों, जीवों और पर्यावरण के बीच में जो पारिस्थितिक संबंध होता है पारस्परिक, वो क्या कहलाता है। मैंने आपको बताया था कि इकोलॉजी के बारे में मैंने बताया था, इकोलॉजी वर्ड कौन दिया था, वो फादर ऑफ इकोलॉजी कौन है, ये सब मैंने आपको पढ़ाया था। अब आपको यहाँ पर टिक लगाना है कि उनके जो संबंधों का अध्ययन है जीव और उसके पर्यावरण के बीच में, वो किसके अंतर्गत आता है। तो बिल्कुल सही, अगर आपने डी ऑप्शन करेक्ट किया है तो बिल्कुल सही है, ये पारिस्थितिकी कहलाता है यानी कि इकोलॉजी। ठीक है दोस्तों, अब हम अभी अगले क्वेश्चन देखेंगे इकोलॉजी वर्ड किसने दिया था, लेकिन मैं यहाँ पे बता दूं आप फादर ऑफ इकोलॉजी कौन थे, वो थे अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। ठीक है दोस्तों, ये आपके फादर ऑफ इकोलॉजी थे। और हाँ दोस्तों, मैंने एक चीज़ और बताई थी कि इन इंडिया के रिस्पेक्ट में इंडियन फादर ऑफ इकोलॉजी यानी कि भारतीय पारिस्थितिकी जो विज्ञान है उसके जनक कौन से थे। तो अगर हम इंडियन की बात करें तो उसमें आपको मैंने बताया था रामदेव मिश्रा। ठीक है दोस्तों, रामदेव मिश्रा के बारे में बताया था मैंने कि ये जो है इंडियन पारिस्थितिकी जो साइंस है इसके जनक हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं।
तीसरा, अब अभी मैंने आपको बताया था कि इकोलॉजी जो वर्ड है, ये शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था दोस्तों? तो चलिए ऑप्शंस को देख लेते हैं। ओडम ओडम ये एक जो है बायोलॉजिस्ट थे, इन्होंने काफ़ी काम किया इकोसिस्टम के रूप में, लेकिन इन्होंने वो वर्ड नहीं दिया है, तो ये पहला ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। एजी टांसले, एजी टांसले अगर आपको पता हो तो एजी टांसले ने कौन सा वर्ड दिया था? इन्होंने इकोसिस्टम वर्ड दिया था। ठीक है दोस्तों, इकोसिस्टम ये जो वर्ड है ये एजी टांसले ने यूज किया था। तो पारितंत्र इसको बोलते हैं बेसिकली। तो पारितंत्र का जो ये वर्ड है इकोसिस्टम, ये दिया था एजी टांसले ने, तो ये भी गलत हो जाता है। अर्नेस्ट हैकल, जी हाँ दोस्तों बिल्कुल सही जवाब, अर्नेस्ट हैकल ही है जिन्होंने इकोलॉजी वर्ड दिया था। डार्विन ने आपको, आपने सुना होगा इवोल्यूशन, यानी कि एक तरह से इवोल्यूशन की हिंदी तो मुझे नहीं पता, इवोल्यूशन की थियरी दी थी कि कैसे जीवों का विकास होता है, विकास क्या सिद्धांत दिया था बेसिकली डार्विन ने। ठीक है दोस्तों, चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। वन के पारिस्थितिकी तंत्र में कवक यानी कि फंगस को किस समूह में शामिल किया जाता है? दोस्तों हमने यहाँ पे पढ़ा था कि उत्पादक होते हैं। ठीक है दोस्तों, उत्पादक, उपभोक्ता, उपभोक्ता हमने कई कैटेगरी सुनी थी, उपभोक्ता में प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, ये सब पढ़ा था। इसके बाद एक होता है अपघटक, जो कोई भी जीव जंतु जो मर जाते हैं उनकी बॉडी को डिकम्पोज करना, ये किसका काम है? अपघटक का है। अपघटक दो टाइप के होते हैं, मैंने आपको बताया था, एक जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया और दूसरा कवक यानी कि फंगस। तो आपको बताना है कि ये किस अंतर्गत आता है कवक। कवक आपका अपघटक के अंतर्गत आता है, अपघटन करता है। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, पांचवें पे। अब इसमें आपको बताता है कि मैन मेड इकोसिस्टम क्या है। दोस्तों इकोसिस्टम मैंने आपको बताया था कि एक तो नेचुरल होता है, एक होता है मैन मेड यानी कि कृत्रिम होता है। ठीक है, कृत्रिम, इसी को मैन मेड भी बोलते हैं, मैन मेड इकोसिस्टम। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको बताना है यहाँ पे कि इसमें से कौन सा जो है वो मैन मेड है। प्रवाल भित्ति यानी कि कोरल रीफ बोलते हैं इसको। दोस्तों कोरल तो इंसान नहीं बनाता, कोरल जो है वो समुद्र में अपने आप बनते हैं अगर उनके लायक कंडीशन हो तो। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। वेटलैंड यानी आर्द्र भूमि, ये भी इंसान नहीं बनाता, वेटलैंड नेचुरल होते हैं जहाँ पे आपका पानी जमा हो जाता है वो वेटलैंड हो जाता है। खेत, जी हाँ दोस्तों बिल्कुल सही जवाब है खेत। खेत जो होता है ये जो इंसानों का बनाया हुआ है। ठीक है दोस्तों, खेत में आप खेती करते हैं, कुछ उगाते हैं, तो वो नदियाँ बिल्कुल नहीं है, गलत जवाब है। तो आपका सही ऑप्शन हो जाता है सी यानी कि खेत। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते छठवें पे, हरे पौधों को पारिस्थितिकी में क्या कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया उत्पादक होता है, उपभोक्ता होता है। उत्पादक तो बेसिकली जो उत्पादक की कैटेगरी होती है वो हरे पौधे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण की मदद से, प्रकाश संश्लेषण की मदद से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इनको उत्पादक कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो हरे पौधे किसकी कैटेगरी में आएंगे? उत्पादक आएंगे। उपभोक्ता बेसिकली अपघटनकर्ता बता चुका हूँ। संप्रेषक बेसिकली होते हैं कि जो जैसे एक तरह से ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है, कि जो आ, मतलब इसका एग्जैक्ट मीनिंग तो नहीं पता मुझे, बट वो बेसिकली एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र काम होता है उनका, तो ये होता है, ठीक है। उसके बाद चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। प्रकृति का सफाई कर्मी किसे कहा जाता है? दोस्तों सफाई कर्मी का मतलब है कि जो भी गंदगी है या जो भी चीज़ें हैं, जो डेड एनिमल्स है, कोई जानवर मर गया तो वो गंदगी फैलाता, बदबू फैलाता है, तो इन सब जानवरों को सफाई कौन करता है बेसिकली? तो आपका केचुआ। देखिए केचुआ क्या है दोस्तों, केचुआ जनरली क्या होता है, ज़मीन के अंदर रहता है, ज़मीन की उर्वरा शक्ति बढ़ाता है, ये सफाई कर्मी का काम नहीं करता, तो आपका ऑप्शन ही गलत हो जाता है। गिद्ध, जी हाँ दोस्तों, वल्चर यानी कि गिद्ध, जैसे कि कोई गाय भैंस कुछ मर जाता है तो गिद्ध उनको खा के ख़त्म कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो बेसिकली गिद्ध को जो है सफाई कर्मी कहा जाता है। दोस्तों गिद्ध जो है लगभग लगभग ख़त्म होने की कगार पे है। क्यों? क्योंकि एक दवाई आती है डिक्लोफिनैक, ठीक है दोस्तों, डिक्लोफिनैक एक पेन किलर होता है जो जानवरों को दिया जाता है दर्द के समय, और इसी डिक्लोफिनैक जानवर खाते हैं और एक प्रोसेस होता है बायो एक्यूमुलेशन, ठीक है दोस्तों। तो जब गिद्ध इनको खाते हैं और यही कीटनाशक उनके शरीर में जाता है तो वो काफ़ी टाइम तक रहते रहते इसकी जो सांद्रता है, कंसंट्रेशन, वो बढ़ती जाती है गिद्ध के शरीर में और एक समय आने पे वो गिद्ध मर जाते हैं। तो ये डिक्लोफिनैक जो मेडिसिन है ये जानवरों में जो दी जाती है ये गिद्ध के कमी कम होने के पीछे बहुत बड़ी वजह है। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। इकोसिस्टम में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको बताया था ऊर्जा का 10% लॉ बताया था और क्यों ये 10% लॉ ही 10% ऊर्जा ही ट्रांसफ़र होती है वो भी मैं बता चुका हूँ आपको। और सूर्य की ऊर्जा का कितना परसेंट, 1 से 5% ही पौधे यूज कर पाते हैं फूड बनाने में, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब यहाँ पे आपको बताना है भूताप, जी नहीं दोस्तों गलत जवाब है, ग्रीन हाउस गैसें गलत है, चंद्रमा गलत है, सूर्य बिल्कुल सही जवाब है दोस्तों। सूर्य की ही ऊर्जा की वजह से प्रकाश संश्लेषण होता है और उसी वजह से पौधे अपना खुद का भोजन बना पाते हैं। तो इकोसिस्टम में ऊर्जा का सबसे प्रमुख स्रोत सूर्य है, जिसकी वजह से पौधे अपना भोजन बना पाते हैं। चलिए, मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छा स्कोर कर रहे होंगे, बेसिक सा टेस्ट है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। पादपों यानी कि प्लांट से शाकाहारी जीवों में कितनी ऊर्जा पहुंचती है? बिल्कुल सही सुना आपने कि जो जैसे आपने ऊर्जा का ये पिरामिड देखा होगा, यहाँ पे आप मैं बता दूं, यहाँ पे आपका उत्पादक होता है, यहाँ पे प्राथमिक उपभोक्ता होता है, यहाँ पे द्वितीयक होता है, यहाँ पे तृतीयक होता है। तो जो यहाँ से यहाँ एनर्जी ट्रांसफ़र होती है, अगर यहाँ पे 100 कैलोरी है तो यहाँ पे 10 जाएगी, यहाँ पे 1 जाएगी, यहाँ 0.1 जाएगी। इसी को 10% का नियम बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। किसने दिया था 10% का नियम? रेमंड लिंडेमैन ने दिया था, ठीक है। अगर आपको याद हो तो अच्छी बात है, नहीं तो आप रिवाइज कर दीजिए। रेमंड लिंडेमैन ने दिया था, ठीक है, 1942 में, ठीक है, आप इसको याद रखिएगा। अब 10% हमें दिया है तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, 10%, ठीक है दोस्तों। 5% क्या बेसिकली अगर कभी ऑप्शन दिखता तो ये 5% वो ऊर्जा है, 1 से 5% जो पौधे इस्तेमाल कर पाते हैं खाना बनाने में, अपने फूड को बनाने में, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है आपका, काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है दोस्तों? काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है दोस्तों, और बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। क्यों है? मैंने अभी जब लास्ट वीडियो आपको पढ़ाई है biodiversity की, उसमें मैंने आपको बताया कि यहाँ सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा संख्या पाई जाती है दोस्तों किसकी? वन हॉर्न, जिसके पास एक सींग होती है, वन हॉर्न राइनो, यानी कि गैंडे। गैंडे की सबसे ज़्यादा संख्या पाई जाती है। एक और दोस्तों मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि वो भी एक है पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोस्तों, पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है दोस्तों, ये भी असम में ही है, ठीक है, और इसमें भी बहुत ज़्यादा राइनो पाए जाते हैं, इसीलिए इसको जो है मिनी काजीरंगा भी बोलते हैं। ये भी दोस्तों मैं पढ़ाया हूँ, आप वीडियो जाके देख सकते हैं। मिनी काजीरंगा इसीलिए इसको बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा डेंसिटी पाई जाती है, नंबर सबसे ज़्यादा काजीरंगा में पाया जाता है, लेकिन अगर डेंसिटी कि एक किलोमीटर या सौ मीटर दस मीटर के एरिया में कितने गैंडे हैं, तो सबसे ज़्यादा जो संख्या है वो अगर डेंसिटी की बात करें तो पोबितोरा में है, लेकिन अगर नंबर्स की बात करें सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? काजीरंगा, असम में, ठीक है दोस्तों। उत्तराखंड में आप जानते हैं जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में भी कई सारे नेशनल पार्क है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और उम्मीद है आप अच्छा स्कोर कर रहे होंगे। ये फूड चेन का सबसे सही क्रम क्या आपको बताना है, फूड चेन का सबसे सही क्रम क्या है दोस्तों। पहला देखते हैं, घास को भेड़िया बिल्कुल नहीं खाता, यहीं भी ये गलत हो जाता है। घास को हिरन खाता है, फिर हिरन को भेड़िया खाता है, ठीक है, तो ये गलत हो जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जीवाणु, जीवाणु के बाद घास, घास से खरगोश, खरगोश से भेड़िया, ठीक है। जीवाणु को घास नहीं खाती, इसमें ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। घास से कीट खाते हैं, कीट मतलब आप मान लीजिए जैसे टिड्डे होते हैं, वो सब कीट पक्षी कीट वूट होते हैं, वो खाते घास को, उनको कोई बड़े पक्षी खाते हैं, उनको सर्प खाते हैं, तो सी ऑप्शन बिल्कुल आपका सही हो जाता है। बाकी यहाँ पे ये आप देख सकते हैं हिरन कीट को नहीं खाता, हिरन शाकाहारी होता है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाता है, तो आपका सही ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए जल्दी जल्दी अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इकोसिस्टम में डिकम्पोजर्स के अंतर्गत किसको शामिल किया था? मैंने अभी आपको आ, कुछ देर पहले बताया था कि बैक्टीरिया और कवक दोनों को ही, जीव भी कुछ आते हैं बेसिकली, उनको भी इसमें शामिल किया जाता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन यहाँ सी हो जाएगा। कुछ सूक्ष्म जीव भी होते हैं जो बैक्टीरिया और कवक के साथ काम करते हैं डिकम्पोजर्स का, बट मेजरली जो है बैक्टीरिया एवं कवक ही होते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर ऐसा ऑप्शन आपको मिलता है उपयुक्त दोनों सूक्ष्म जीव, केवल सूक्ष्म जीव नहीं होता है और केवल बैक्टीरिया कवक भी नहीं होगा, तो दोनों ही होगा, ठीक है, दोनों को ही डिकम्पोजर के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। पारितंत्र किसे कहते हैं दोस्तों? आपको मैंने बताया था पारितंत्र क्या होता है कि जो जहाँ पे भी कोई जीव जंतु रहते हैं उसके आसपास का जो भी माहौल होता है वो पारितंत्र कहलाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपका अगर इस डेफिनेशन के साथ जाएं तो आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा कि जीवों का समुदाय और उस साथ ही वह पर्यावरण यानी वह माहौल जो उस जिसमें वो रहता है उसे क्या कहते हैं, उसका पारितंत्र का यानी इकोसिस्टम कहते हैं। इकोसिस्टम की खास बात यह है कि ये एक छोटी सी बूंद जल से लेके समुद्र तक भी हो सकता है। किसी एक बैक्टीरिया के लिए एक बूंद जल ही उसका इकोसिस्टम हो सकता है दोस्तों, जीवाणु कोई है तो, और किसी कोई एक व्हील वेल है या कोई बड़ा मछली है उसके लिए पूरा का पूरा समुद्र ही उसका इकोसिस्टम कहलाता है। ठीक है, चलिए चौदहवें नंबर की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है? दोस्तों ऊर्जा का पिरामिड पारिस्थितिक तंत्र में हमेशा सीधा होगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ऊर्जा सब नीचे सबसे ज़्यादा होती है, इसके बाद ऊपर सबसे कम। अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर हम देखें कि अगर यहाँ पे एक हज़ार कैलोरी है तो यहाँ पे सौ जाएगी, यहाँ पे दस, यहाँ पे एक, इसी को हम दस परसेंट नियम कहते हैं। ठीक है दोस्तों, रेमंड लिंडेमैन ने दिया था। तो ये हमेशा ही सीधा होगा। तो ऑप्शन आपका ये सही हो जाता है कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। बाकी जो पिरामिड होते हैं दो और टाइप होते हैं, टोटल तीन टाइप होते हैं, एक तो ऊर्जा का, एक संख्या का और एक जैवमास का, जैव भार बोलते हैं उसको। ये दोनों उल्टा सीधा कुछ भी हो सकता है। ठीक है, ये दोनों टाइप के होते हैं, लेकिन ये केवल सीधा होगा। ठीक है दोस्तों, केवल सीधा होगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल सही है आपका चौदहवां सवाल। बिल्कुल अच्छा आप स्कोर करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। पृथ्वी की सतह पर जल, वायु एवं भूमि सहित जीवों का मंडल क्या कहलाता है? दोस्तों मैंने आपको बताया था, ये एक डायग्राम है जो मैंने आपको बनवाया है, और इस पर ये जल मंडल है, ये स्थल मंडल है और ये वायुमंडल है। तो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये ये जो ती, जिस जहाँ पे तीनों चीज़ें पाई जाती हैं, इसको आप बोलते हैं जैवमंडल। ठीक है दोस्तों, यानी कि जीवमंडल। तो बेसिकली इन तीनों का जहाँ पे आपस में इंटरेक्शन होगा, जहाँ पे तीनों होंगे, जल, वायु और भूमि, ये सब चीज़ें होंगी, तो यहाँ पे जीवन संभव होगा और उसी को हम जीवमंडल भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाता है। तो यहाँ पे हमने पंद्रह क्वेश्चन देख लिए, बहुत बेसिक्स क्वेश्चन थे और उम्मीद करूँगा कि आपके पंद्रह के पंद्रह सही होंगे। आपके जो भी मार्क्स बनते हैं उसको आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, हमें अच्छा लगेगा अगर आपने अच्छा स्कोर करेंगे। और biodiversity के लेक्चर्स चल रहे हैं, उसको भी करते रहिए। एक दिन हम कंबाइंड करीब करीब बीस तीस क्वेश्चंस का लिस्ट लेके आएंगे अगले संडे तक मोस्ट प्रोबेबली, जिसमें आपका environment के भी क्वेश्चन रहेंगे, biodiversity के भी क्वेश्चन रहेंगे, तो आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो अपने स्कोर ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा और तब तक के लिए मिलते हैं अगले संडे को इस टेस्ट में। और अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके हमें बताइए कैसा लग रहा है आपको। और बहुत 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 धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ जुड़ने के लिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।